Hello everyone, Kimi Rathore की बेस्ट रेसिपी में आप लोगों का स्वागत है।
दोस्त।
दोस्तों, आज की रेसिपी में हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं बहुत ही आसान तरीके से सूखी मूंगफली से बहुत ही टेस्टी बॉइल्ड मूंगफली की रेसिपी। दोस्तों, रेसिपी शुरू करने से पहले आप लोगों से हमारी एक रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। हमने बॉइल्ड नमकीन मूंगफली बनाने के लिए एक के जी मूंगफली को रात को पानी में भिगोकर रख दिया था। ये अच्छी तरह से फूल गई है। आप लोग इसके दाने देख सकते हैं कितने फुले फुले से लग रहे हैं। दोस्तों, आप लोग भी हमारी रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इस तरह से सूखी मूंगफली से नमकीन गीली मूंगफली बनाकर टेस्ट करिएगा, ये आप लोगों को भी बहुत पसंद आएगी। हमने सूखी मूंगफली की टोकरी आप लोगों को दिखाने के लिए ली थी, अब हम इसको साइड में रख देंगे और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। मूंगफली उबालने के लिए हमने कुकर लिया है। कुकर में पानी में भिगोई हुई सारी मूंगफली डाल देंगे। आप लोग इस तरह से सूखी मूंगफली से उबली हुई नमकीन मूंगफली बनाकर फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और इसका यूज़ चाट बनाने में कर सकते हैं, सफ़र में कर सकते हैं और डेली एंजॉय भी कर सकते हैं। ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है। हमने सारी मूंगफली को कुकर में डाल दिया है। अब हम इसमें मूंगफली के हिसाब से पानी ऐड कर देंगे। कुकर में इतना पानी डालना है कि मूंगफली डूब जाए। दोस्तों, आप लोग नमकीन मूंगफली सूखी मूंगफली से भी बना सकते हो और गीली मूंगफली से भी बना सकते हो। हमने मूंगफली उबालने के लिए ज़्यादा पानी नहीं ऐड किया है, बस इतना ऐड किया है कि मूंगफली पानी में डूब जाए। अब इसमें दो टीस्पून नमक ऐड कर देंगे। मूंगफली को उबालने में थोड़ा नमक ऐड कर देने से मूंगफली का टेस्ट खाने में बहुत अच्छा आएगा। नमक को सारी मूंगफली में अच्छे से मिला देंगे और नमक मिलाने के बाद कुकर का ढक्कन लगा देंगे। आप सूखी मूंगफली से नमकीन मूंगफली बनाएँ या गीली मूंगफली से नमकीन मूंगफली बनाएँ, खाने में दोनों का स्वाद एक जैसा ही आता है। बट फ़र्क इतना है कि हमें सूखी मूंगफली को रात भर पानी में भिगोकर रखना पड़ता है और गीली मूंगफली को पानी में रात भर भिगो के नहीं रखना पड़ता। हमने गैस ऑन करके तेज आंच पर मूंगफली को उबलने के लिए रख दिया है। एक सीटी तेज आंच पर लेंगे और बाकी पाँच सीटी मीडियम आंच पर लेंगे। हमने मूंगफली को छः सीटी आने तक उबलने के लिए रखा था, छः सीटी हो गई है। अब हम इसका ढक्कन हटाकर देखते हैं मूंगफली पकी या नहीं। दोस्तों, आप लोग भी अपने घर पर इस तरह से मार्केट से सूखी मूंगफली खरीद कर स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी आप लोगों का नमकीन उबली हुई मूंगफली खाने का मन करे, आप लोग इस तरह से उबली हुई मूंगफली बनाकर खा सकते हैं और सफ़र में भी ले जा सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। हम आप लोगों को एक मूंगफली चेक करके दिखाते हैं। मूंगफली को इस तरह से हाथ से हल्के हाथ से दबाने से आप लोग पता कर सकते हैं कि मूंगफली अच्छे से पकी या नहीं। इस तरह से हाथ से दबाने पर यह दब रही है, मतलब अच्छे से पक गई है। आप लोग इस तरह से मूंगफली उबालकर इसकी सब्जी बनाकर भी खा सकते हो। सब्जी भी खाने में बहुत टेस्टी लगती है। अब हम सारी मूंगफली को कुकर से बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। हमने सारी मूंगफली को कुकर से बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। दोस्तों, यदि आप लोगों को हमारी सूखी मूंगफली से उबली हुई नमकीन मूंगफली बनाने की रेसिपी पसंद आए तो आप लोग हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, ताकि हम आप लोगों के लिए हर रोज़ नई नई रेसिपीज़ लाते रहें। कल फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।